Hello friends, मैं तुषार आज आपसे Ixora plant के बारे में बात करूंगा कि इसकी winter में हम कैसे केयर करें, ये आपसे शेयर करूंगा। साथ में ये भी बताऊंगा कि जिनके भी Ixora plant में पूरे समर या अभी भी फूल नहीं आ रहे हैं, ऐसा क्या करें कि जिससे आपकी Ixora में अधिक से अधिक फूल आ सकें। चलिए video को शुरू करते हैं। Tushar Terrace Gardening vlog से मैं तुषार आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूं। Ixora plant एक सन लविंग प्लांट होने के कारण आप इसे winter में पाँच से छः घंटे की धूप ज़रूर दें, जिससे कि यह अधिक से अधिक फ्लावर प्रोड्यूस कर सके। इसे शेड में रखेंगे या कम धूप देंगे तो इसके फ्लावर या बड्स नहीं बन सकेंगे। इसकी सॉइल वेल ड्रेन्ड हो, जिससे पानी न रुके, नहीं तो इसमें फंगस लगने के चांस बढ़ जाएंगे। साथ में इस यह एक एसिडिक सॉइल इसे पसंद है, जिसका पीएच वैल्यू फाइव होता है। तो इसकी मिट्टी तैयार करने के लिए आप अच्छा खासा कंपोस्ट, जिसमें किचन वेस्ट खाद या गोबर की खाद, जिसमें थोड़ी मात्रा में एसिडिक होता है, का प्रयोग करें, जिससे कि यह Ixora plant अधिक बड्स प्रोड्यूस करे। साथ में winter स्टार्ट होने से इसके पानी का विशेष ध्यान रखें, जिसमें कि समर में जैसे कि आप डेली पानी देते थे, winter में जब तक सॉइल चेक कर लें कि सूखी ना हो तब तक इसे पानी कम ही दें। और इसमें एक मेन प्रॉब्लम है कि इसके लीव्स येलो हो जाते हैं या लाइट ग्रीन हो जाते हैं, तो यह एक आयरन या मैग्नीशियम सल्फेट डिफिशियंसी है। इसके लिए आप घर में किसी भी मुर्चा या जिस पे जंग लगी हो छड़ को पानी में डाल दें एक दो दिन के लिए, और साथ में एक से दो चम्मच मैग्नीशियम सल्फेट का इस पौधे में प्रयोग करें। आप देखेंगे धीरे-धीरे आपके पौधे के जो नए लीव्स बनेंगे वो भी हरे हो जाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे जो नए पत्ते हैं वो हरे हैं। तथा इस पे कोई भी माइक्रो न्यूट्रिएंट जो आपके पास उपलब्ध हो, दो एम एल एक लीटर पानी में मिलाकर इसके पत्तियों पे फॉलियर स्प्रे कर दें। स्प्रे करने से यह फ़ायदा होगा कि इसे तुरंत फूड जो ज़रूरत है वह आसानी से मिल सकेगा।
तथा इसे जब आपके यहाँ अधिक जाड़ा पड़ने लगता है तो इसे शेड में ही रखें। शेड में रख, नहीं रखेंगे तो इसकी पत्तियाँ पीली होकर गिरने लगेंगी। साथ ही में इसे महीने में एक बार एनपीके, आठ से दस दाने डीएपी और आधा चम्मच पोटास की भी देते रहें।